एक बैयाना होगा ओ बाबा बाबा दूने आले एक सुनील है बाई चैल है और हर दीब चैल है वो तो बहुत अच्छे कलागा है शुब शामर त्याकर इश्वर को इश्वर को अनसन मान सखावेगा सदी भी स्वी पाच्छे लोगो नमस्कार मैं तरुन अरुडा आज हम मुझूद हैं जीन जिले के अलेवा गाउं में जहां पर आप देख सकते हैं अलेवा गाउं एक बहुत ही विक्सित गाउं है और यहां पर भाईचारे की बात करें तो भाईचारा बहुत ही यहां पर बहुत ही अच्छा है तो अलेवा गाउं जो है कवियों की धर्ती भी कहा गया है अलेवा गाउं में बड़े-बड़े कवि हुए हैं पंडित ग्यानी राम जी पंडित माई राम जी और पंडित राम चंदर जी बड़े बड़े कवी हुए हैं जो पंडित राम चंदर जी थे वो पंडित लखमी चंद जी के पार्टी से थे और यहां पर सांग लिखने वाले भी बड़े हुए हैं कृषन शिलपार जी का नाम जो बहुत बड़े-बड़े सांग लिखे हैं उन्होंने तो ये इनके नाम क्यों नहीं चड़सके क्या वज़े रही उस ताइम पे जो ये आगे तक नहीं बढ़सके उसके बारे में जो आज की जो हमारे साथ पार्टी मुझूद है जो रागनी की पार्टी जो मारे साथ मुझूद है रागनी पार्टी के कलाकार जो मुझूद है तो उनसे हम बात करते है राज्जू और राजबिर की राज्जू लोहान और राजबिर शर्मा जी की ये पार्टी है तो इनसे बात करते हैं राजवी शर्मा जी मारसत मुझद है राम राम जी लोग बहुत शुगीन हैं अले वागाओं में रागनी सुनने के पंडित माई राम की और ग्यानी राम जी की बात करें तो उसके बारे में क्या कहने जाएंगे उन लोगों के बार में आप क्या कहने जाएंगे देखो जी ग्यानी राम जी पिछे हुए हैं पहले माई राम जी हुए हैं माई राम जी तो लखमी के टाइम के कवी थे और बहुत अच्छी अच्छी कवीताइं बनाई हैं उन्होंने और ग्यानिराम जी भी कम नहीं थे, वो बहुत दूरदर्स सी आदमी थे, कि उन्होंने एक बात बनाई थी, मतलब आज से पचास साल पहले, जो आज के ये कल्यूग नी है, इस ने लखमी चंजियों ने बनाया है कल्यूग, और तो कल्यूग के शहाब का बजन बनाया ग्यान कवी हो आओ, तो अगर अडेवा गाओं के शुरोताओं ने उसके रिजेक्ट कर दिया, तो रिजेक्ट हो जाता है, वो मतलब आगे चली नहीं पाता है, अगर अडेवा गाओं ने कह दिया भी यहां भी तो पास है, बिल्कुल बहुत बढ़ी आगाता है, तो आगे तक सुद्धी यह अच्छा बुरा लाइसुर में गाता है, ना गाता है, यदि लाइसुर में गाएगा, तो लोग अपने आप ही सराएंगे उसको, जी, हां जी, तो अलेवा गाओं में सुनने में आया कि बड़े-बडे जो कलाकारा उन्होंने गाया है, अलेवा गाओं में, पंडित मांगे राम जी, पंडित लखमी चन जी, क्या ये बात सही है, ये कवी थे, ये गाओं से नहीं थे, ये तो पंडित मांगे राम जी, तो पांची से थे, और पंडित लखमी चन जी जाटी से, बतर इन्होंने बड़े-बडे कलाकार थे, जो रागनी कलाकार, इन्ह भी खूब साथ देते थे उसका हाँ जि तो बात करें present liek ans² रागनी के सुनने वाले बहुत ऑर गायक भी भी बहुत मिल जाते हैं लेकिन कुछ के नाम चड़ते हैं कुछ का जिसने गायक ने तो पार्टी ने उसको ही चड़ा दिया हां जी तो आपकी पार्टी में कितने लोग हैं हमारी पार्टी में आठ बंदे हैं जी अलेवा गाउं में जो रागणी की शुरुवात हुई थी वो कब से हुई थी और किस ने गी थी यह भी कुछ इसके बारे ही जी हमें सही तो आकल निश्का लगा ने सकते और हमारे से पहले हुए हैं पंडत बलमत पारश राम और सैन हुए हैं हमारे एक तो इच्छा था और मजे शिंग थे बगत इच्छा राम था जी वो बहुत ही अच्छा गायक था तो उनसे पहले भी हुए हैं उनसे पहले हमें सुनने में आया है एक तो ये दीप संदे जी ओए हैं सुनार थे जाती से और एक पंडित थे जी ये अमारे जगतुराम वो हकला के बोलते थे लेकिन गाने गाते हुए नहीं उन्हें अकलाया कभी गाना बहुत अच्छी तरे से गाते थे और इनके टेक में था ये सैन थे जी किया नम था उसका? मौमन राम, अच्टार्व नार श्टार्टिंग की पार्टी में तो वो तो गाय कथे जी शुनने में आया है और मौमन राम इनका टेकिया था और एक बेंजु आला था इनका क्या नाम था उसका श्योनन श्योनन जंगम जी थे वो बढ़े पुराने कलाकार हुए है बढ़े अलेवा में स्टार्टिंग ही नहीं से हुई थी हमारे अंताजी में तो जी इनसे पहले का तो हमने को सुनने नहीं हाँ जी तो आपके आपकी बात करें, आप भी रागणी के अच्छे कलाकार हैं, तो आपकी जो गुरू थे उनका नाम बताई, उनका प्रीचे दीजी थोड़ा, मेरे गुरू जी पलमत पंड़त जी थे जी, वो तो बहुत अच्छे गायक थे वो, हाँ जी, तो आप कौन सी उमर में आपने गान तो आपकी पार्टी की बात करें, आपकी पार्टी मतलब आज के टाइम में जो पूरे पार्टी के जो मेंबर हैं, आठ मेंबर, आगे क्यों नीबढ़ सके, क्या कारण रहे हैं उसके? यह जी, उतार चड़ा वाती रहते हैं, और कुछे गरवाड़े भी ऐसे ही, गरकिष्थीती हो जाती हैं, आगे नीबढ़न का कारण है, अधर गाउन ने साथ नहीं दिया, या घरवाड़न साथ दिया कोई उसका कोई कारण, या आप नहीं आगे बढ़ना जाए, कुछ ऐ आप यह लेगे चले, हम यह लेगे चले, अगे हमारा समाजिक तोर पर ले गे चले, मतर्ब मकसद पैसा कमानें था, नहीं पैसा कमाना नहीं था मकसद, और हमने जीतनी भी कवीताइं गाते हैं, आमें बाब, बेटा, बेटी, मां किसी तरह से सुने जाओ, पंड़त लखमी आपनी पसंद की कोई रागनी की दो चार लाईने हैं जी सुना देंगे जी एक रागनी के बात बनाई पंडिते ग्यानिराम ने जो मैं पहले भी बात की थी आपके साथ जो आज का कल यूग है जो घटितो रहा है और तो अपने आप ही आप भी यह समझेंगे कहां भी यह तो बात वहके में उन्होंने पचास साल पहले और आज यह घटित होई है जी वो बाते हैं जी एक बात में बताया उसने के सदी बीशवी पिछे लोग गो ऐसा जमानना आएगा और इतना इतनी खिलकत बदिज्यागी मानस ना मानस खावेगा जी सदी बीशवी प अनून रोज के गाह के सुनाई जैसे आप रागनी में गाते हैं तो उसे साब सुनाएं अच्छा जी उससी उससी उससे सुनावा है चलो जी एर सदी बीशवी पात्छे लोग ऐसा जमानना आवेगा और इतनी खिलकत बदिज्यागी मानस ने मानस खावेगा इतनी खिलकत बदिज्यागी मानस ने मानस खावेगा सदी बीशवी पात्छे लोग ऐसा जमानना आवेगा नए बने का नून रोज के रूल पुराने ओ जांगे गड़ी गड़ी में लग कचरी च्वक की थाने ओ जांगे लोग बसेंगे पानी में सब लोप शमाने ओ जांगे दूद दैगी सुपने ओ जांगे दूद दैगी सुपना ओ जांगे अमोत्ती दाने ओ जांगे इर गास फूस योरी सब जी खाते गा गास फूस योरी सब जी खाते नूँ यू मानस काम चलावेगा इतनी क्यलकते बद ज्यागी मानस यह किसकी बनाई हुई है यह पंडित ग्याने रामजियों की है आज कलके जो टाइम में जो अलेवा गाओं में जो कभी हैं पंडित रामकुमार कभी जी है तो उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे रामकुमार जी बहुत अच्छे कभी है उन्होंने बहुत ही कविताइं बनाई हुई है और ये बेट्टी बचाओ बेट्टी पडाओ उनकी तो एक कविता बहुत ही चर्चित हुई थी ज़िए दो लाइने अगर आपको याद हो तो उसका प्यान लें है जी समासुदार की कविता थी ज़िए बहुत अच्छी कविता थी तो अब हम बात करें कि युवा जो है युवा भी रागने सुन रहे हैं आजकल के यूवा जो है अपनी एक अलग पार्टी बना रहे हैं और वो भी आपसे सीख के आपसे भी अच्छा गाने की कोशिक करे हैं तो उनको क्या प्रोसाइट करना चाहेंगे मतलब आपको उनको क्या मतलब कहना चाहेंगे हम यह सोचते हैं जी हमसे भी अच्छा गाएं तो बढ़िया हवो हमसे नकल करो तो बढ़िया की करो यह नहीं हम अच्छा ने गाते तो हमारी नकल ना करो यदि कोई बाहर का बंदा बढ़िया गाता उसकी नकल करो गाने को अपनी हर्यानवी संस्कृति को अच्छी तरह से संजोग कर रखेंगे तो हम ठीक रहेगा जिस तरह पिछे वाले गवी हमें विरासत में देगे आग्गे ये समझते हैं कि आग्गे आने वाली पीडी भी हर्यानवी संस्कृति को बना के रखेगी यही आशा करते हैं धन्यवाद राज्जू और राजबिर की जो पार्टी है तो राज्जू जी हमारे साथ मुझूद है राम राम जी तो राज्जू जी से पूछते हैं राज्जू जी सबसे पहले तो आप ये बताईए कि आपके गुरू कोन है हमारे गुरू जी करमबिर जी थे करमबिर जो एक सरपंच रह चुके हैं जी तो अड़िवा गाओं के जो एक सरपंच रह चुके हैं करमबी जी जो उनमें क्या खास बात थी ऐसी उनमें जी ऐशी खूबी थी जी च्या छे राग तीस राग नी है जी उनमें ऐशे आवाज को मोड देते थे जैसे बाल की तरह है शुर्के पक्के थे सुर्टाल के सुर्य ताल का गाना अर्दनी सुर्टाल का होना जी यह समसे बैस्ट तो अगर बात करें कि सुनने में तो ये भी आया था कि बैंजू भी उन जैसे कोई नहीं जा सकते है जी मैं बताऊंगा तो जैसे शरुवात में तिन्ने पार्टी थी आपने र खूब उस समय के दोर में बंजू जो बजाएगे नी अर इतना अदर था उनका अर याने में जिसकी कोई तुल ना निकर सकता है तो रही बात अग्गे तरक्की करनगी आमना अपने श्योंक से गाया है पैसा बढ़ाया के नहीं गाया है दुकानदारी बढ़ाया के नहीं गा मास्टर जी थे नोकरी थी तो उसकी बैक थी तो बैक भी जरूरी है आदमी के लिए तो उसमय के दोर में जितना प्यार मिले है जितनी जट मिली है जितनी कलाकारी का चाह था हर संश्किर्टी को बढ़ाने का अब नहीं है अब क्यों नहीं है पहले रागा के शाब तर नहीं ऐसे नहीं है लोक शंपर्क में जो पाश होगा जो रेडियो स्टेशन में पाश होगा वही ही कलाकार मैंने जाओगा तो आपने रेडियो में कभी गाया है हाँ जी आपकी पार्टी ने गाया हाँ जी तुले राम जी थे तुले राम ने में पाश करया था रुद तक तो फिर छाशी शताशी में खूब ये पारिटी चड़ी है ये कैदे यह नहीं बे आगए बड़े नहीं बड़े भी खूब हैं चारों खूंट मगाया है मारी एक थूरी थी के गाम का नाम करवाना है को बैर का कोई भी डालका कलाकार है कोई आमनार यह शोच रही है जिसमें इतना अमारा गाओं पुजनिये है कोई कलाकार यह नहीं कहते है तो उनको देखते हुए ही आप मतलब आगे बढ़ रहे हैं मतलब अपने गाउं का नाम रोशन कर रहे हैं अपने गगनी गाने की शुरुवाद कब से की थी ये जी 86-87 से करी थी दस साल का गाने लाग गया था मैं दस साल जो आपके गुरु है उनसे सिखे थे आप तो पड़े लिखे कितने आप पड़े लिखे तो आठ पड़े थे जी फिर सही होगा मने इंचाराम जीयां का मजिये राम जीयां का अच्या जैसे ये बलमजी थे अम तो उनके दूर बच्चे थे फिर आम श्योक बढ़िया था उन्ती ये यही बात कही थी और आखरी में इंचाराम तो ये कहक गए थे कि बाई ये जो गाउं की दरोर है ये आप ते सुपदी है राजू ओ काम तेरा है क्योंकि जितने भी बच्चे हैं शारे बढ़िया हैं ये सतबिर जी रहे हैं पराने इन्ती भी पार्टी को अगबड़ आने के लिए अड़ तक लियाने के लिए बहुत शोयोग दिया है ये साइड शिंगर रहे हैं अमने जो कैसेट बनाई थी जाट नंबर वन जाट साइलर यारेली में तो उनमें भी शोयोग दिया था तो आपने कैसेट भी निकाल लिया था एक दादू जी का चमतकार निकाल लिया था जो आपने दादू जी है अच्छाए एक ये जाट नंबर वन तो बाला जी जो कंपनी वाला था उसमें ये दोनों नंबर बनाए थे तो जीश्टम आपने गाने की शुरुवात की थी उस्टम अलेवा के रागनी गायक कौन थे फेमस और ये इसके बारे में उताई है देखो फेमस तो तिन्ने थे इंचाराम तो सबसे बैस्ट था दूसरा नंबर पर बलमत था फेर था मजिया क्योंकि दिखो और तो सुईयोगी वो एक रहे है सुईयोग सब ने खूब दिया है तो गाने वाले जो ये थे बहुत बढ़िया थे अरजी अमारा भी दो बार स्लेक्शन होया है लोक्संपरक में शरकार की तरप से अमने जो नेरु स्टेडियम है जीन्द वहां दो बारे नाम डीशी नमार को दिया है समानित करिया है और जी पर तीसरी साल है फिर ओड़ समानित होए अलेवा की तरप से वहां कुरक्षेतर है नहीं अरीदवार और कुरक्षेतर भी जाठतर मशाला में जीस टेम जाठतर मशाला की प्रोग्राम चलए था औरonter कोई खोल नहीं थी सय होग दिया था यूष टेम बहुत बढ़िया पार्लिटी का नाम था नाम था और भयत बढ़िया प्रोग्राम चले लिकलते हैं। जो पहले कि दो तरक हैं जी ये तो समाज भुद आलने के लिए समाज को सचेत करने के लिए हुरागने ये तो है गरश्त ग्यान और जो मैं बता रहा हूँ ये है सादू ग्यान जैसे ये गुड़ ग्यान है इसको बोले ब्रम ग्यान जैसे बताए एक बजन में आपना ही बजन बनाया है शुबश्याम रट्याकर इश्वर को इश्वर को बंदेश्वर को या गय के शुनाओ या वैसे शुनाओ अच्छा जी बहुत बड़िया जो दर्शेगा सुनना जाएंगे बिल्कुल थेक शुबश्यामर त्याकर इश्वर को इश्वर को बंदेश्वर को तेरे लगे ना दोश लगाया तेरी सुद्यो जागी काया शुबश्यामर त्याकर इश्वर को इश्वर को बंदेश्वर को अरके बजन बिन जीवन है बेकार मार्या मार्या ना ते फिरता सब संशार अरके बजन बिन जीवन है बेकार मार्या मार्या फिरता सब संशार दूर हो एक पल में अंदकार जो छाया शुबश्यामर त्याकर इश्वर को इश्वर को बंदेश्वर को अलेवा गाउं में जो मानता है बाबबेदुने मले की मानता है पूरा गाउं उनको पूशता है तो उनके ऊपर भी आपने कुछ रागनी की बनाई हैं तो वो भी हमें सुनाई है तो देखिए वैसे तो इस नगरी पे पांचू अस्थानों का आत है यहां दादू जी हैं जो पांशो साल होई हैं शाड़े चार्सो साल दूने वाले नो हैं अच्छा तिन सो साल के नेड़े नजदीक लगदाए ही चार्सो कर नजदीक यंताजम है जो नाथ जी हैं मंगलाई नाथ हैं फिर द्यालगर जी हैं तो खाख नाथ हैं पांचू जो शक्ती हैं यह बड़ी अच्छी शक्ती हैं तो इन पहले मंगलाई नाथ की तो रिकोल्डिंग भी गई थी वहां रुट तक प्रोग्राम भी दिया थां थी तो बब्ब दूनाले का नाम पर एक बजन है तो दो लाइने वो भी मरे दशकों सुनाएं जी शुनावांगे जरूर शुनावांगे तो देखिए बगत याद करे हैं बाब्बे ने क्यूं इस नगरी की इतनी आश्था है बाब्बे पर गरीब तगरीब भी तनमंदन से शेवा करें जो इससे जितना पुकता है वो गा बाबाबाबै दूने आली क्वे आना होगा theatre बाबबन दूने आली क्वे आना होगा ओ बाबा बाबा दूने आले केरे ओ नाम की जोत जगाई तिरे नाम की जोत जगाई चरना में अरदास लगाई चरना में अरदास लगाई तिरे नाम की जोत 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 सिलपार जी हमारसत मुझूद है इसी पार्टी के जो है रागनी पार्टी के राम राम जी तो आप मास्टर सत्वीर सिलपार जी आपके परिवारे में से क्रिशन सिलपार जी थे जो सांग लिखा करते थे उनके बारे में कुछ होता ही है देखो बहुत बड़ी अकलाकार थे और उन्हेंने कई खिश्या भी बनाई और बहुत अच्छे दंग से गाया गर्दे मेरा छोटा बाई किर्शन था तो उनके बारे में कुछ दो लाइने मतर जो उन्हें लिखा था उस वो कुछ याद हो तो आप हमारे दर्शकों को जोर सुनाई है मेरे उसका प्रिशन दियां का एक याद है में उसके बारे में मैं आपको सुनाना था तो हुआ बादर बारे से लाग रही थे मकार मस्त महीन समन का आया रे बादर बन से लाग रही थे मकार मस्त महीन समन का आया धन्यवाद जैसे कि राजबिर शर्मा जी ने बताया कि आपके जो पिता जी थे मोमन राम जी तो वो एक अच्छी टेक में गात थे उनके आपके पिता जी के बारे में दो लाए ने बतायी कुछ देखो उनका तो ऐसा था उनकी पर्टी थी छह साथ सदेशियों होया कर दे तो उस जमानों में यह अमने तो उन बुदर्गों बसुड़ा है जो इसके साथ रहा कर देवे जो आपके पिता जी थे वो बहुत ही बड़ी आके नम से टेक में बुले कर दे और गाविल दे को आपके जो प्रोग्राम है कहां कहां पर चल रहे हैं अब तो प्रोग्राम कुर्पछितर है जारदरम्शालं अम प्रोग्राम चल दे जो जो चुनाव आ रहे हैं तो यहां पर भी आपके प्रोग्राम उत्ते होंगे आशा है जी और यह अपने भी और यह रही है तो दूसरी पार्टी ने बलाए ले हुआ तो देखो जी उनको उपर बात हुआ है आप भी त्यार हाथ दी रहा है कोई बलावा का बाईयाद हमसे चोटे हैं जो अब यूवा हैं बहुत अच्छा गाते हैं और एक सुनील है बाई चैल है और हरदीब चैल है बहुत अच्छे कलाकार हैं हमसे चोटे हैं और हम कोशिश करते हैं कि हमसे भी बड़ी आगाओ उसको आगे बढ़ावा दे रहे हैं जो पुराणी पार्टी जो उसको बढ़ावा दे रहे हैं नई पार्टी को तो उसके बारे में जो दो लाइने को आप जो नई पार्टी को कुछ कहना चाहेंगे जो नहीं पार्टी युवा हैं उस पार्टी के बारे में कोई दो लाइने कुछ हैसी बताई कि उनको अच्छी तरह से मोटिवेशन मिले हम तो उनको यही आशिरवात देंगे कि हमसे भी अच्छा गाएं वो जी और दिन रात गाते रहें उन्ती रवे उनकी दिन रात चोगनी उन्ती हो उसकी जी धन्यवाद तो देखिए पहले जो शोशल मीडिया का परचार नहीं था जो जिसकी जैसे कलाकार आगे नहीं बढ़ बाते थे लेकिन आज जो है शोशल मीडिया का परचार इतना हो चुका है कि हर बच्चे-बच्चे के हाथ में मोबाइल है आप घर बैठे रागनी कोई प्रोग्राम कोई सांग कुछ भी देख सकते हैं शोशल मीडिया का इतना परचार हो चुका है जो पुराने कलाकार है लोग उनकी बजाए नयों को देखना ज्यादा पसंद करते हैं, तो पुराने कलाकार जो है, जो बेष्ट थे, अल्ड इस गोल्ड, तो यह कहवत जो है, अल्ड इस गोल्ड, तो एक बार, जो पुराने कलाकार हैं, उनकी भी रागनी आप सुन सकते हैं, उनकी भी रागनी आप सुन कर देखिए इनके जो राजबीर और राजु की जो पार्टी है राजबीर सर्माज और राजु लोहान की जो पार्टी है इनके नमबर हमारे स्क्रीन पर शो हो रहे हैं आप कोई भी कॉम्पेटिशन करवाना चाते हैं या कोई रागनी का प्रोग्राम करवाना चाथते तो आप इनसे कोंटेक्ट कर सकते हैं ये नबर हमारी स्क्रीन पर भी है और डिस्क्रिप्षन में भी दिये जा रहे हैं इस वीडियो को जादा से जादा शेर करें जादा से जादा लाइक करें ताकि आने वाली जो यूवापेड़ी है जो पार्टी बन रही है और बन चुकी भी है उनके लिए एक मोटिवेशन का काम करें धन्यवाद